साहेत्य संस्कृती और समाज के लिए समर्पेत ओजिल सेंटर फोर आर्ट एंड ड्रीडिंग ड्वेल्प्मेंट संस्थान दिल्ली त्वारा हिमाचल के युवा लेखिका और समाज से वी मिनाक्षी चौधरी को ओकाड साहेत्य सम्मान से सम्मानित किया गया है मिनाक्षी चौधरी को ये सम्मान राजेपाल अचारे देवरत ने सोमवार को राजभवन में प्रदान किया राजेपाल ने मिनाक्षी चौधरी को बढ़ाई देते हुए कहा कि उन्होंने यवा वस्था में 18 पुस्तकों का लेखन किया है और ये काम उन्होंने विवहारी के रूप से लोगों के बीच रह कर किया है राजेपाल ने कहा कि साहित्यकार की राष्टर नेमार में बड़ी भूमिका होती हैं उन्होंने प्रसनता व्यक्ष की कि वो लेखन कारे के साथ सेवा और खुशी जैसी समाज सेवी संस्थाओं का संचालन भी कर रही हैं उन्हों का कि ऐसे व्यक्ति ही समाचवार राष्टर का गौरव होते हैं उन्होंने अपने छोटे से जीवनकाल में लिखी ही नहीं अपित्य जो उन्हों में लिखा है वो द्यवारिक रूप से भी लोगों के बीच में काम किया है सेवा के रूप में और इस अवसर पर मश्री राकेश गुपताजी मिदेशक कोकाड को भी धनेवा देता हूं कि उन्होंने सही पात्र इस अवार्ड देने के लिए चुना है और आज इस नगर के प्रतिष्ठित लोगों के बीच में उनको हम सब सम्मानित करेंगे इसके लिए मैं श्रीमती मिनाक्षी चोधरी को बहुत बढ़ाई देता हूं इससे पहले राज जेपाल के सलाहकार डॉक्टर शशीकांत शर्मा ने मिनाक्षी चोधरी के व्यक्तितों पर प्रकाश डाला और उनके साथ लेखन के क्षेत्र के अनेक अनुभव सांजहा किये इस मौके पर मिनाक्षी चोधरी ने पुरुसकार प्रदार्न करने के लिए राज जेपाल का आभार व्यक्त किया और इस पुरुसकार को उन्होंने अपने सभी सहयोग्यों को समर्पित किया अवार्ड परसनली मुझे लगता है कि अवार्ड अकेले बंदे को नहीं मिल सकता उसके साथ बहुत सारे लोग जुड़े होते हैं चाहिए वो आपके दोस्त हैं आपके पेरेंट्स हैं आपके टीचर्स हैं प्रफेसर वैपा राओ आपके सोलमेट्स हैं मेरे तरफ अवार्ड है इस मौक्या पर मुख्य सचीव राम सुभंग सिंग प्रधान सचीव क्रिशी ओंकार शर्मा वरिष्ट लेखक एसार हरनोट और अन्य गण माने लोग मौजूद रहे ब्यूरो रिपोर्ट सीटी चैनल शिम्ना